दोस्तों, इस Video के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं पुरुषों की कुछ समस्याओं के बारे में। ऐसे पांच समस्या हैं पुरुषों की जो आज के डेट में बहुत ही आम हो चुकी हैं, काफी लोग इससे परेशान हैं, जिसका एक ही ayurvedic इलाज है Gokhru. Gokhru से मात्र वो पांच आपकी जो समस्या है जिससे बहुत ही ज्यादा लोग ग्रसित हैं, बिल्कुल भी ठीक हो सकते हैं। और वो समस्याएं क्या-क्या हैं, कैसे इसका उपयोग करना है, उसके बारे में हम लोग इस Video के अंदर जानेंगे। समझने के लिए इस Video के साथ लास्ट तक बने रहें। Video को लाइक करके हमारा हौसला बढ़ाएं। कमेंट करना ना भूलें कि नेक्स्ट Video आपको किस टॉपिक पर चाहिए, क्योंकि आपके कमेंट के आधार पर ही Video आती है। आइए दोस्तों, हम लोग समझने की कोशिश करते हैं। तो एक्चुअली आयुर्वेद में Gokhru को बहुत ही फायदेमंद हर्ब माना गया है। Gokhru की मदद से वात, कफ और पित्त दोष को संतुलित करने में बहुत ही ज्यादा मदद मिलती है। पुरुषों के लिए Gokhru का सेवन बहुत ही फायदेमंद माना गया है। Gokhru की तासीर गर्म होती है, ठंड के दिनों में इसका सेवन कर सकते हैं। प्रजनन स्वास्थ्य को बेहतर बनाने के लिए Gokhru का सेवन किया जाता है। आइए हम लोग जानते हैं कि पुरुषों के लिए Gokhru कितना फायदेमंद है और सेवन कैसे करना है, इन सभी के बारे में हम लोग डिटेल्स में समझेंगे। Video के साथ लास्ट तक बने रहें। तो सबसे पहली समस्या, बांझपन से छुटकारा मिलेगा। पुरुषों में भी बांझपन की शिकायत होती है। कुछ अध्ययन में Gokhru को बांझपन दूर करने के लिए बहुत ही ज्यादा फायदेमंद माना गया है। इसका सेवन करने से फर्टिलिटी बढ़ती है और बांझपन से छुटकारा मिलता है। दूध के साथ सुबह शाम Gokhru के पाउडर का सेवन करते हैं तो आपको बांझपन से छुटकारा मिल जाएगा। बांझपन का मतलब यह है कि कई बार टेस्ट में ऐसा आता है कि महिला तो ठीक है, आपकी पार्टनर तो ठीक है, लेकिन पुरुष के अंदर प्रॉब्लम है, पुरुष के वजह से बच्चे नहीं हो रहे हैं, तो उस कंडीशन में पुरुषों का बांझपन माना जाता है। तो उसके लिए भी Gokhru बहुत अच्छा काम करता है। उसके बाद जो है इरेक्टाइल डिस्फंक्शन का इलाज, बहुत ज्यादा लोग परेशान हैं। Gokhru का सेवन करने से इरेक्टाइल डिस्फंक्शन की समस्या दूर होती है। Gokhru का सेवन करने से पुरुषों में प्रोस्टेट ग्लैंड को और भी स्वस्थ रखने में मदद मिलती है। सीमित मात्रा में Gokhru का सेवन फायदेमंद हो सकता है। सुबह उठकर गुनगुने पानी के साथ Gokhru पाउडर का सेवन कर सकते हैं। उसके बाद है यौन स्वास्थ्य में सुधार। Gokhru एक प्राकृतिक एंटीऑक्सीडेंट माना गया है। टेस्टोस्टेरोन और ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन का स्तर बढ़ाने के लिए Gokhru हर्ब का सेवन बहुत ही ज्यादा फायदेमंद माना गया है। आयुर्वेद में शीघ्र पतन का इलाज भी Gokhru के मदद से किया जाता रहा है। Gokhru का सेवन करने से शुक्राणुओं का स्तर बढ़ता है, बेहतर होता है, उसकी क्वालिटी सुधरती है। इससे रिलेटेड कोई भी ayurvedic औषधि बनी हुई है तो उसमें Gokhru का जरूर इस्तेमाल होता है। आप जरूर इसका अध्ययन कर सकते हैं। उसके बाद अगला जो है वो है लो स्पर्म काउंट की समस्या दूर होती है। पुरुषों में लो स्पर्म काउंट की समस्या को दूर करने के लिए Gokhru का सेवन बहुत ही ज्यादा फायदेमंद होता है। जिन पुरुषों में स्पर्म की क्वालिटी और क्वांटिटी दोनों को ही बढ़ाना है, दोनों की ही प्रॉब्लम है, उन्हें शतावर के साथ Gokhru का सेवन करने की सलाह दी जाती है। इससे शारीरिक क्षमता भी बढ़ती है और कमजोरी भी दूर होती है। इससे पौरुष शक्ति भी आपकी बढ़ती है। इसके अलावा शारीरिक कमजोरी को भी दूर करने में बहुत ही ज्यादा हेल्प करता है Gokhru. पुरुषों में शारीरिक कमजोरी दूर करने के लिए Gokhru को फायदेमंद बहुत ही ज्यादा माना गया है। Gokhru का रस मिश्री के साथ बराबर मात्रा में मिलाएं। इस मिश्रण का सेवन करने से शरीर में ताकत बढ़ेगी और शरीर को एक्टिव रहने में मदद मिलेगी। किसी बीमारी से अगर आप जूझ रहे हैं, किसी बीमारी के शिकार हैं, तो इसका सेवन करने से पहले आपको डॉक्टर की सलाह जरूर लेनी है। Gokhru का चूर्ण बनाकर इसे शहद के साथ सुबह शाम ले सकते हैं, काफी अच्छा फायदा होगा। अब हम ओवरऑल हम ये देखते हैं कि एक्चुअली Gokhru का सेवन हमें करना कैसे है। तो Gokhru का सेवन पाउडर के रूप में आप कर सकते हैं। बाजार में Gokhru का पाउडर बना बनाया मिलता है, आप खरीद सकते हैं, ऑनलाइन भी मिलते हैं। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक भी देने की कोशिश करूंगा। इसके अलावा Gokhru के फूल को सुखाकर और पीसकर जो है आप घर में भी पाउडर बना सकते हैं। इसके अलावा Gokhru पाउडर का सेवन पानी या दूध के साथ जो है बिल्कुल बेहिचक होकर के किया जा सकता है। शहद के साथ भी Gokhru पाउडर का सेवन कर सकते हैं। सुबह के समय Gokhru का सेवन ज्यादा फायदेमंद हो सकता है। Gokhru के साथ मुलेठी मिलाकर चूर्ण के रूप में भी आप खा सकते हैं, इसके और भी बेनिफिट्स बढ़ जाएंगे। Gokhru का काढ़ा बनाकर भी आप पी सकते हैं। Gokhru के काढ़े को हफ्ते में एक या दो बार ही पीना है, इसको बार-बार नहीं पीना है क्योंकि Gokhru गर्म होता है। कुल मिला जुलाकर अगर हम इसके बेनिफिट्स की बात करें तो Gokhru का सेवन करने से पुरुषों में रिप्रोडक्टिव health अच्छी रहती है, बांझपन से छुटकारा मिलता है, इरेक्टाइल डिस्फंक्शन की समस्या से जो है आपको निजात मिल जाती है, साथ में आपका सेक्सुअल लाइफ बहुत ही बेहतर बन जाता है। कुल मिला जुलाकर Gokhru जो है पुरुषों के लिए बहुत अच्छा औषधि है, एक टॉनिक की तरह काम करता है। दोस्तों Video इन्फॉर्मेशन आपको कैसा लगा प्लीज आप कमेंट में जरूर बताते रहें। इसी प्रकार की बहुत सारी इंफॉर्मेटिव वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, चैनल के साथ बने रहें क्योंकि इस टाइप की बहुत सारी वीडियोस मैं लेकर के आता रहता हूं। मैं मिलता हूं नेक्स्ट किसी और अच्छी इंफॉर्मेटिव Video के साथ में। पूरी Video देखने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत दिल से धन्यवाद करता हूं। आपका दिन शुभ हो।